नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं लेकर आया हूं शॉर्ट मोरल स्टोरी जो कि बहुत ही अच्छी है, आपको बहुत ही अच्छी मोरल मिलने वाली है। बहुत ही डिटेल में आपको ट्रांसलेशन करके दिखाने वाला हूं। आपको बहुत सारे न्यू न्यू वर्ड्स की हम वोकेबलरी यहाँ पे सीखने वाले हैं, प्रोनाउंसिएशन सीखने वाले हैं। चलिए लेट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं। आज की स्टोरी का टाइटल है ब्लेम। ब्लेम करना यानी उसने मुझ पर ब्लेम किया, ब्लेम करता है। ब्लेम यानी होता है आरोप लगाना, किसी को दोष देना, ठीक है, तो उसे हम ब्लेम करना बोलते हैं, आरोप। अब चलिए किसका उप-, किसके ऊपर किसने आरोप लगाया, क्या स्टोरी है, चलिए देखते हैं। पसंद आए तो प्लीज लाइक करेंगे। सबसे पहले एक बार रीड कर लूंगा फुल स्टॉप तक के, फिर एक एक करके ट्रांसलेशन करेंगे। One day a man went for a walk on the beach. यहां तक देखते हैं। वन डे एक दिन, अ मैन एक आदमी, वेंट, वेंट यानी गया, गो वेंट गॉन, तो सेकंड फॉर्म का यूज करेंगे, वेंट यानी गया, गया फॉर यानी के लिए, a walk, for a walk का मतलब होता है टहलने के लिए गया, उसे हम फॉर अ वॉक बोलते हैं। एक दिन एक आदमी टहलने के लिए गया, कहां पे गया, ऑन द बीच, ऑन यानी पर, द बीच, बीच यानी होता है समुद्र के किनारे को बीच कहते हैं। तो यहां तक का पूरा क्लियर हो गया। एक दिन एक आदमी समुद्र पर टहलने के लिए गया, समुद्र के, हाँ समुद्र के किनारे, क्योंकि बीच लिखा हुआ है। He saw that a ship full of passengers struck a rock. यहां तक का देख लेते हैं। He saw उसने देखा, सी यानी देखना, सॉ यानी देखा, see saw seen, third form seen होता है तो सेकंड फॉर्म का यूज होगा। उसने देखा दैट यानी कि, अ शिप एक जहाज, पानी जहाज को शिप कहते हैं, full of passengers, full of यानी भरा हुआ, पैसेंजर्स यानी यात्रियों से, बहुत सारे यात्री हैं तो पैसेंजर्स, ठीक है, पैसेंजर होता तो यात्री। तो उसने देखा कि एक जहाज यात्रियों से भरा हुआ जहाज स्ट्रक अ रॉक, स्ट्रक का मतलब होता है टकरा जाना, ठोकर मारना, उसे स्ट्रक करना बोलते हैं। तो वो क्या हो गई, टकरा गई थी किससे, अ रॉक, एक चट्टान से टकरा गई। एंड और, ठीक है, और कैप्साइज्ड, इसे हम क्या बोलते हैं, कैप्साइज। कैप्साइज मतलब होता है पलट गई, उलटना उसे कैप्साइज कहते हैं। और पलट गई इन द सी, इन यानी में, द सी यानी समुद्र में। क्लियर हो गया। उसने देखा भाई कि एक जहाज क्या हो गई थी, चट्टान से टकरा गई थी और समुद्र में पलट गई थी। यहाँ पे फोटो में दिख रहा है आपको। The ship went under water and all the people on board fell into the sea. The ship जहाज, वेंट अंडर, वेंट यानी गई, ठीक है, गो यानी जाना, वेंट यानी गई, कहां गई, अंडर वाटर यानी पानी के अंदर, पानी के नीचे को अंडर बोलते हैं, अंडर यानी नीचे, ठीक है, पानी के नीचे गई। एंड ऑल द पीपल, और ऑल यानी सभी, द पीपल यानी लोग, ऑन बोर्ड, ऑन बोर्ड यानी होता है सवार, जो उस पर सवार थे वे सभी लोग पानी के नीचे, fell into the sea, fell यानी गिर गए, इनटू यानी में, द सी समुद्र में गिर गए। ठीक है, क्या हुआ, स-, जहाज पानी के अंदर गया और उसमें जो भी लोग सवार थे वो समुद्र के अंदर गिर गए, समुद्र में गिर गए।
As they did not know how to swim, as यानी होता है जैसे, क्योंकि, क्योंकि दे यानी वे, बहुत सारे लोग थे तो वे did not know, did not know यानी होता है जानना, तो did not know यानी नहीं जानते थे, है ना, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। क्योंकि वे नहीं जानते थे हाउ टू स्विम यानी कैसे तैरते हैं या फिर तैरना कैसे है, वे नहीं जानते थे। They drowned one by one, they यानी वे, ड्राउन, ड्राउन यानी क्या होता है, डूबे, है ना, वो डूबते गए, वन बाय वन यानी एक एक करके वे डूब गए, ड्राउन ऐसे बोलते हैं, डूब गए, वे एक एक करके डूब गए। The man watched all this from the shore but could not do anything to help the people. The man व्यक्ति, वो जो आदमी था टहलने गया था, वॉच्ड, वॉच्ड यानी देखा, वॉच यानी देखना होता है, लेकिन वॉच यानी किसी चीज को ध्यान से देखना, चलते फिरते ऐसे देख लिया नहीं, वॉच यानी जैसे मूवी को वॉच करते हैं, फुटबॉल मैच, क्रिकेट मैच को वॉच करते हैं, तो वॉच यानी किसी चीज को ध्यान से देखना, तभी वॉच का यूज करेंगे आप। तो वो आदमी देख रहा था, सॉरी उसने आदमी ने देखा, watch second form, all this यानी ये सभी देखा, फ्रॉम यानी से, कहां से देखा, द शोर, शोर यानी होता है किनारा, समुद्र के किनारे, कोई भी किनारे को शोर कहते हैं, किनारे से सब चीज देखा, बट कुड नॉट, लेकिन कुड नॉट यानी नहीं सका, डू यानी करना, कुड नॉट डू यानी कर नहीं सका, एनीथिंग यानी कुछ भी, लेकिन कुछ भी नहीं कर सका, टू हेल्प यानी मदद, द पीपल लोगों की, लेकिन वो लोगों की कुछ भी किसी भी प्रकार की मदद नहीं कर सका, बस उसने देखा ऐसे ऐसे हुआ लेकिन मदद नहीं कर पाया। In the evening, in the evening यानी शाम के समय या शाम को, he narrated the sad event of the ships drowning to his friends. He narrated, उसने नरेटेड यानी होता है किसी को बयां करना, किसी को सुनाना, कुछ चीज बना, हम कुछ चीज बताते हैं ना, ऐसा हुआ वैसा हुआ, उसे नरेटेड बोलते हैं। नरेट तो second form narrated past tense. उसने बयां किया द सैड इवेंट, सैड यानी होता है बुरा, इवेंट यानी घटना, दुखद घटना, बुरी घटना को बयां किया। ऑफ द शिप्स, ऑफ यानी से या के, द शिप्स यानी लोगों के, ड्राउनिंग यानी जहाज के डूबने की घटना को, to his friends, to preposition किसे कहा, कहा गया, टू प्रेपोजिशन यूज होता है, हिज यानी अपने, फ्रेंड्स यानी दोस्तों से, उसके होता है, अपने के लिए भी यूज करते हैं। और उसने ये जो जहाज डूबने की जो दुखद घटना थी उसे अपने दोस्तों को बताया। Everyone felt sorry, sorry for the dead people. Everyone यानी हर कोई, फेल्ट सॉरी यानी उन्हें, फेल्ट सॉरी यानी होता है उन्हें आ, क्या होना, अफसोस हुआ, उन्हें अफसोस हुआ, फॉर यानी के लिए, किसके लिए, द डेड पीपल, मरे हुए व्यक्तियों के लिए उन्हें अफसोस हुआ। द मैन सेड, अब ये आदमी क्या बोल रहा है, यही स्टोरी का मेन पॉइंट है, ठीक है। द मैन सेड, आदमी ने कहा, God has not been just, God has not been, has not been just, इसका मतलब क्या है कि भगवान न्यायी नहीं रहा, यानी भगवान अब क्या नहीं रहे, भगवान ने न्यायी नहीं किया, भगवान ने न्यायी, न्यायी नहीं थे। जस्ट यानी होता न्याय करना, तो भगवान ने न्याय नहीं किया। टू किल, टू किल यानी मारने के लिए, one sinner aboard the ship he killed so many other innocent people. अब भगवान को क्या बोल रहे हैं, देखिए भगवान ने न्याय नहीं किया, भगवान ने अन्याय किया है। टू किल, टू किल यानी मारने के लिए, वन सिनर एक पापी को, सिन यानी होता है पाप, सिनर यानी पापी, एक पापी को मारने के लिए, ठीक है, अबोर्ड यानी होता है जो सवार था, अबोर्ड यानी क्या होता है, जो नाव पे चढ़ा हुआ था, उस एक पापी को मारने के लिए, द शिप यानी वही जहाज में सवार एक पापी को मारने के लिए, ही किल्ड उसने मारा, किसने, भगवान ने मारा, सो मेनी यानी बहुत सारे, अदर यानी दूसरे, इनोसेंट यानी होता है निर्दोष, बेकसूर, पीपल लोगों को, ठीक है। तो वो यही बोल रहा है कि भाई जहाज में जो एक पापी को मारने के लिए भगवान ने बहुत सारे बेकसूर को मार दिया, भगवान ने न्याय नहीं किया, भगवान ने अन्याय किया है। अब ये ऐसे बोल रहा है, भगवान को ही दोषी ठहरा रहा है, इसलिए ब्लेम नाम पड़ा है ना इसका, ब्लेम, भगवान के ऊपर ब्लेम डाल रहा है। एक पापी को मारने के लिए भगवान ने सबको डुबा दिया, सबको मार दिया, भगवान न्याय नहीं कर रहे हैं, अन्याय करते हैं। अब देखिए क्या हुआ, as he was saying this, as यानी जैसे, है ना, जैसे ही, जैसे he was saying this, he was, वह वॉज के साथ आईएनजी फॉर्म, से यानी कहना, लेकिन वॉज के साथ आईएनजी फॉर्म तो रहा था, रही थी। ही वॉज सेइंग दिस, जैसे ही वह ये कह रहा था, यानी ये सब बात कह रहा था, he felt a pinch on his feet, he felt उसे एहसास हुआ, फील यानी एहसास होना, फेल्ट सेकेंड फॉर्म है, उसे एहसास हुआ, अ पिंच, पिंच यानी होती एक चिमटी काटना या फिर एक चुभन, एक चुभन महसूस हुई, ऑन यानी पर, हिज फीट उसके, फीट यानी होता है पैर, उसके पैर पर एक चुभन महसूस हुई, ठीक है। ही लुक डाउन, वह लुक्ड लिखा हुआ है ना, लुक नहीं लिखा, लुक यानी देखना, लुक्ड यानी देखा, उसने देखा, डाउन नीचे, उसने नीचे देखा, आप देख सकते हो नीचे क्या था, उसने नीचे देखा। A red ant was biting his toe, a red ant एक लाल चींटी, वॉज बाइटिंग, यहां पर भी पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, बाइट यानी काटना, बाइटिंग यानी काट रही थी, ऐसे एक लाल चींटी काट रही थी, हिज टो उसके, टो यानी होता है जो पैर का पंजा होता है ना, जहां अंगूठा उंगलियां होती है उसे टो कहते हैं, पैर के आगे वाले भाग को टो कहते हैं। एक लाल चींटी उसके पंजे को काट रही थी। Many other red ants were near his feet, many other यानी मैनी अदर यानी और भी बहुत सारे दूसरे, रेड एंट्स लाल चींटियां, वर यानी थी, नियर यानी पास में, हिज फीट यानी उसके पैर के, और भी बहुत सारी लाल चींटियां उसके पैरों के पा-, पैर के पास थी। देखिए एक चींटी ने काटा लेकिन और भी बहुत सारी चींटियां उसके पैरों के पास थी, पैर के पास थी।
In anger he started stamping his feet. In anger, in anger यानी होता है गुस्से में, क्रोध में। ही स्टार्टेड, उसने शुरू किया, उसने क्या किया, शुरू किया। स्टैंपिंग, स्टैंपिंग यानी होता है, स्टैंपिंग का मतलब होता है कुचलना, दबाना, उसे हम बोलते हैं स्टैम्प, सॉरी स्टैंपिंग यानी पटकना, पैर पटकते हैं उसे स्टैंपिंग बोलते हैं। स्टैम्प मारना होता है ना ऐसे, उसे हम स्टैंपिंग कहते हैं। उसने पटकना शुरू किया, हिज फीट, अपने पैर को पटकना शुरू किया। To crush the red ant, to crush यानी होता है कुचलना, कुचलने के लिए द रेड एंट्स, लाल चींटियों को। उसने अपने पैरों को पटकना शुरू कर दिया लाल चींटियों को मारने के लिए, क्योंकि एक चींटी ने काटी थी लेकिन वो लाल चींटियों को मारने के लिए पैर से कुचलना शुरू किया। God appeared at the spot and said, God यानी भगवान, अपीयर्ड यानी होता प्रकट हुए, सामने आने को अपीयर्ड बोलते हैं, अपीयर लेकिन पास अपीयर्ड, भगवान प्रकट हुए एट द स्पॉट, एट यानी पर, द स्पॉट यानी होता है जगह, उस जगह को स्पॉट कहा जाता है। उस जगह भगवान प्रकट हुए एंड सेड, और कहा, सी देखो, how you are killing other innocent ants to kill the one which bit you. How you are, how यानी कैसे, यू आर किलिंग तुम मार रहे हो, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, रहे हो है ना, रहा हो, रहे हो, रही हो, और वॉज के साथ था तो रहे थे, रहा थी, ऐसे, ठीक है। कैसे तुम मार रहे हो अदर यानी दूसरे, इनोसेंट बेकसूर, एंड चींटियों को, टू किल है ना, मारने के लिए, द वन एक, विच जो, बिट यू जिसने, बिट यू, अब बिट सर बाइट यानी काटना होता है, बिट क्यों लिखा हुआ, पास्ट टेंस है, बी आई टी बाइट यानी काटना, बिट यानी काटा था तो पास्ट टेंस हो जाएगा। भगवान भी वही बोल रहे हैं कि देखो तुम कैसे मार रहे हो दूसरे चींटियों को, जबकि जिसने तुम्हें है ना, जबकि तुम्हें किसी एक चींटी ने काटा था, फिर भी तुम क्या करो, बाकी सभी चींटियों को मार रहे हो। You were blaming me for my unjust act, you were तुम, ब्लेम यानी होता है आरोप लगाना, लेकिन आईएनजी के साथ वर या वॉज है तो रहा था, रहे थे, past continuous tense. You are blaming तुम आरोप लगा रहे थे, मी यानी मुझ पर, तुम मुझ पर आरोप लगा रहे थे, फॉर यानी के लिए, माई अनजस्ट एक्ट, माई यानी मेरे, अनजस्ट यानी होता है अन्यायपूर्ण, एक्ट यानी कार्य, कर्म जिसे बोल सकते हैं, तुम अन्यायपूर्ण कार्य के लिए मुझ पर दोष लगा रहे थे। Look at you, look at you यानी अपने आप को देखो, own actions, sorry look at your own action, look at your यानी तुम्हारे, ओन यानी खुद के, एक्शंस यानी कर्मों को, कार्य को, अपने खुद के कार्य को देखो। बिफोर ब्लेमिंग मी, बिफोर यानी पहले, ब्लेमिंग मी यानी मुझे, मुझ पर आरोप लगाने से पहले अपने खुद के कार्यों को देखो। फॉर एनीथिंग्स यानी कुछ भी, मुझ पर कुछ भी आरोप लगाने से पहले खुद के अपने काम को देखो। The man felt ashamed, the man यानी आदमी, फेल्ट यानी उसे एहसास हुआ, असेम्ड यानी होता है शर्मिंदा, यानी आदमी शर्मिंदा हुआ। एज क्योंकि, ही रियलाइज्ड हिज मिस्टेक, क्योंकि ही रियलाइज उसे एहसास हुआ, हिज यानी अपनी, उसकी, अपनी दोनों यूज करते हैं, मिस्टेक यानी गलती की, क्योंकि उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। अब आप समझ सकते हैं इसने क्या कहा कि जब, अ, शिप डूबी ना तो इसने क्या कहा, भगवान के ऊपर दोष मर रहा है, भगवान के ऊपर दोष डाल रहा है, ब्लेम लगा रहा है कि कोई एक पापी रहा होगा, भगवान को उसको मारना था, तो भगवान ने उस एक पापी को मारने के लिए पूरे के पूरे जहाज वाले को डुबा दिया। भगवान ने अन्याय किया है, भगवान की गलती है। अब उसके बाद ये कहानी सुना ही रहा था, मतलब वो बता ही रहा था घटना को, एक चींटी ने काट लिया। अब इसे भाई उसी चींटी को मारना चाहिए ना, वैसे तो मारना ही नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी यदि कहानी में देखें तो मान लीजिए इसे मारना ही था तो उसे एक चींटी को मारना था जिसने उसे काटा था। अब इसने क्या किया, अब इसे पता तो नहीं है, गुस्से में सभी चींटियों के ऊपर कुचलना शुरू कर दिया, पैर पटकना शुरू कर दिया, सभी चींटियों को मारने लगा। क्या सभी चींटियों ने उसे काटा था? नहीं, एक चींटी नहीं काटा था। और ये फिर भगवान प्रकट हुए, ऐसे तो भगवान प्रकट होते नहीं, स्टोरी है तो प्रकट हो गए। भैया बड़ी बड़ी तपस्या कर लो, भगवान आज तक प्रकट नहीं होते, हमारे आसपास होते हैं, लेकिन हम इतने पापी इंसान हैं कि हमें दिखाई नहीं दे सकते। बहुत ही ज़्यादा जो पुण्यात्मा होते हैं उन्हें ही भगवान दिखाई दे सकते हैं। तो भाई भगवान प्रकट हुए स्टोरी में और उन्होंने कहा, क्योंकि हमें शिक्षा देनी थी, और कहा कि भाई तुम मुझे बोल रहे हो कि मैंने सभी को मारा है, तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे, ठीक है, एक चींटी को मारने में तुमने तो सबको मार दिया, तो भाई यहाँ पे तुम मुझे ब्लेम कर रहे थे, तो मुझे ब्लेम करने से पहले, आरोप लगाने से पहले अपने आप को देखो कि तुमने क्या किया, तुम क्या कर रहे हो। उस एक चींटी को मारने के लिए है, मारना, मारना चाहिए तुम्हें, जबकि तुम क्या कर रहे हो, उस एक चींटी के कारण बाकी सभी निर्दोष बेकसूर चींटियों को तुमने मार दिया। तो भाई यहाँ पे भगवान का यही कहना है और स्टोरी में यही कहा गया है कि हम हमेशा भगवान पे दोष ब्लेम कर देते हैं कि भाई भगवान ने ही ऐसा किया है, भगवान ने ही मेरी नौकरी छीनी है, भगवान ने ही ऐसा किया है। जब जब दुख आएगा, कुछ गलती होगी, भगवान ने ऐसे किया, भगवान ने शादी तोड़वाई, भगवान अच्छी लड़की नहीं दिला रहे, लेकिन अच्छी लड़की मिल गई, अच्छी जॉब मिल गई, अच्छा पैसा मिल गया, भगवान को भूल जाते हो। भगवान ने दिलाया तब नहीं बोलोगे अरे मेरी मेहनत से मैंने पैसे कमाया है, मैं स्मार्ट दिखता हूँ, मेरी नौकरी अच्छी थी, अच्छी लड़की मिली, मैं घूमने जा रहा हूँ, मेरे पास पैसा है, तब आप बोलते हैं मेरा मेरा। लेकिन जब दुख आता है तो अच्छा भगवान ने नौकरी छुड़ाई, ये नहीं कि आपकी गलती है, आपने गलत काम किया है। भाई भगवान आपको कर्म करने के लिए देते हैं कि आप जैसा काम करोगे आपको वैसा फल मिलेगा, अच्छा काम करोगे अच्छा फल मिलेगा, बुरा काम करोगे बुरा फल मिलेगा। इसमें भगवान ने आपको कर्म करने के लिए छोड़ा है धरती पर।
इसलिए आप जैसे काम करोगे आपको वैसा फल मिलेगा। हो सकता है नाव में जो बैठे हो सबकी मृत्यु, ठीक है, सब जो पापी रहे हो या जो भी रहे हो, सबको उसी दिन मरना था, सबकी मौत उसी दिन रही हो, तो भाई सब एक साथ उस जहाज पे सवार हुए और वो जहाज जाके टकरा गया और सबकी मृत्यु हो गई। ऐसे भी हो सकता है, लेकिन नहीं, लोगों को केवल भगवान को दोष देना है, भगवान की गलती, भगवान की गलती, भगवान की गलती। इसलिए भगवान पे दोष मत मढ़ो, आप अच्छे काम करो। आज आपको फल नहीं मिल रहा है, ये मत सोचो कि आज अच्छा काम किया तो शाम तक आपको बढ़िया उसका रिजल्ट मिल जाएगा, लड़की ढूंढने का शाम को मिल गया, नहीं, लेट से मिलता है। भगवान का देर है लेकिन अंधेर नहीं है, आपको जरूर सफलता मिलेगी, लेट से मिलेगी लेकिन अच्छी मिलेगी। तो भाई ये थी आज की स्टोरी। ब्लेम नहीं करना चाहिए किसी दूसरे पर, भगवान पे। आप अपना काम कीजिए, अच्छे से कीजिए, आपको इसका जरूर अच्छा फल मिलेगा। यदि आपको आज की स्टोरी, आज की, आज आपको समझाने का तरीका थोड़ी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। टेलीग्राम में इसका आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, vishnu atp सर्च करेंगे टेलीग्राम में मेरा पेज मिल जाएगा, फॉलो कर लीजिए। फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।